अधर्मेंद्र प्रधान जी के माध्यम से लगभग पच्चास हजार बहनों से सीधा संपर्क और समवाद कर पा रहे हैं ये समवाद तब सुनिश्चित हो पाया है जब प्रधान मंत्री जी के नेत्रित्व में हम स्वाभिमान का ये उत्सव पेट्रोले मंत्राले के सोजन्य से महिला होने के नाते मना पा रहे हैं ये शायद सौभाग्य है उरिषा का कि प्रधान मंत्री जी ने महिला की शक्ति को बढ़ाने का महिला के सामर्थ को बढ़ाने का ये एतिहासिक कदम ये एतिहासिक सोच जब भारत सरकार में सुनिश्चित की तो उज्वला योजना की कमान उडिसा के ही एक बेटे के हाथ में धर्मेंद प्रधान के हाथ में दी और आज उसी बेटे के माध्यम से उडिसा की बेहनों के साथ मेरा संपर्खो पा रहा है वैसे तो कहा जाता था कि एक गरीब बेहन चूला फूंकते हुए धूएं से भरी रसोई में हर दिन अपने परिवार के लिए दोवक्त की रोटी बनाती उसकी वो खासी घर में सुनाई तो देती लेकिन उसका समधान घर में किसी के पास ना होता एक खासी ये पीड़ा सुनाई दी देश के प्रधानवंत्री नरेंद्र मोदी को जो स्वयम एक सामान्य और ग्रामीन परिवार से है और उन्होंने निश्चे किया कि जब देश ने उन्हें प्रधान सेवक की भूमिका में जिम्मेदारी दी तो महिलाओं की वर्षों से चली आ रही इस चुनादी का समधान वो स्वयम देंगे राष्ट की तिहास में पहली बार ये कल्पना की गरीब बहन की रसोई को धुएं से रहित करेंगे ये कल्पना उज्वला योजना के माध्यम से राष्ट की सामने प्रस्तुत हुई एक लक्ष रखा गया कि एक छोटे से समय अभिदी में हम पास करोड बहनों तक पहुँचेंगे पास करोड बहनों तक पहुँचना कुछ लोगों को लगा कि प्रशास्तनिक धाचे के माध्यम से शायद कम समय में संभव ना हो पाए लेकिन असंभव को भी संभव कराने की कलपना प्रधानबंत्री जी में हैं और असंभव कारे को संभव करवाने की छमता धर्मेंद्र प्रधान में और यहीं इतिहास रचा गया आज प्रधान मंत्री जी के नेत्रित्त में जब हम सब ने राष्ट्रपती जी का अभिभाशन सुना संसद में तब हम सब गदगद हुए जब राष्ट्रपती जी ने राष्ट्र के सामने बड़े उत्साह के साथ ये कहा कि 6 करोड बहनों को अब उज्वला का अशिर्वात देश भर में प्राप्त हुआ है लेकिन धर्मेंद्र भाई और विशेशता प्रधान मंत्री जी सफलता कि इस शिघर पर पहुँच कर भी कहीं न कहीं संतुष्ट नहीं हुए इन्होंने कहा जब तक हरे गरीब बहन की रसोई को धुए से रहित ना करने तब तक हम चैन से बैठेंगे नहीं इसलिए अब इस संख्या को बढ़ाकर लक्ष को आठ करोड तक कर दिया गया है उडिसा की बहने जो लगबख शायद 28 थानों से हमारे साथ आज इस संबाद में जुड़ी हैं उनसे कहना चाहती हूँ कि उडिसा में ना सिर्फ 36 लाक बहने उज्वला का आशिरवाद और सहयोग पा रही है लेकिन एक महिला होने के नाते आज गर्व कर सकती हैं कि प्रधान मंत्री के नेत्रित्व में महिला के सम्मान में न सिर्फ रसोई को ठीक करना बलकि शौचाले की एक आम बलकि महत्वपूर्ण सुविधा को दिलवाने का कारे भी प्रधान मंत्री जी के नेत्रित्व में हम उडिसा प्रदेश में कर पाएं वो प्रदेश जिसमें 2014 तक मात्र 11% ही 9.6 लाक टॉयलेट सी उपलब्ध थे आज उस प्रदेश में बढ़कर ये संख्या लगभग 80% से जादा पहुँच गई है 64 लाक टॉयलेट बनाने का सौभाग्य महिला के सम्मान में नरेंद्र मोदी की सरकार को प्राप्त हुआ है आज एक तरफ उज्वला का स्वाभिवान उत्सव है दूसरी तरफ महिला के सम्मान में टॉयलेट्स बनाने की बात है तो तीसरी ओर अगर किसी महिला से पूछें कि घर परिवार में अगर स्वास्त की विपता आती है तो क्या हाल होता है परीजन कोई बिमार पड़ता है बच्चा बिमार होता है, पती बिमार होता है, माता-पिता बिमार होते है तो महिला सबसे पहले कहती है सारे काम छोड़ो जितनी संभव शमता है उसे लगाओ ताकि उसका उपचार अच्छे हस्पताल में हो सके महिला खुच जब इमार होती है तब पैसे होने के बावजूद भी परिवार का आर्थिक बोज ना बढ़े वो महिला अपने स्वास्त पर पैसा खर्चा नहीं करती है एक गरीब परिवार की स्वास्त की द्रिष्टी से इस चुनवती को समझते हुए प्रधान मंत्री जी ने आयुश्मान भारत की कलपना को सच कर दिखाया देश के 10 करोड नागरिकों के लिए वो नागरिक जो गरीबी से जूचते हुए स्वास्त की चिनोतियों से जूचते हुए अपने आपको अकेला महसूस करते थे उन्हें प्रधान मंत्री जी ने प्रतेक गरीब परिवार को 5 लाख रुपे की स्वास्त का कवच दिलवाने का कारे किया हमारे साथ मेरे साथ धर्मेंद्र भाई के साथ नडध जी भी क्याबिनेट में सेवा देते हैं वो फूले नहीं समाते जब कहते हैं कि 10 लाख लोगों ने अब तक आयूश्मान भारत का लाब लिया लेकिन जब हम धर्मेंद्र भाई की तरफ नजरे धराते हैं और कहते हैं कि धर्मेंद्र भाई ये तो बताईए कि आयूश्मान भारत के उडिसा प्रदेश में कितने लाभारती हैं तो धर्मेंद्र भाई सिर्व ये बतलाते हैं, कि भले ही नरेंद्र मोदी ने ये सौगात, ये योजना राष्ट भर के लिए समर्पित की, लेकिन उडिसा में कुछ राजनेतिक कारणों की वजह से, गरीब परिवार को पांच लाक रुपे की ये सौगात नरेंद्र मोदी की पहुचाना कुछ राजनेतिक तत्व नहीं चाहते हैं, इसलिए आज तो पचास अजार जो बहने सुन रही हैं मुझे, मेरा उनसे आग रहे है कि आप जाएं और वो लोग जो इस वक्त प्रशासन में हैं सत्ता में हैं, उनसे पूछिए कि हमारे अधिकार का पांच लाक र कि मैं आप से संपर्क कर पाऊं, इस अभिलाशा के साथ कि आज पांट स्थलों से आपके सीधे प्रशनों के उत्तर हम दे पाएंगे, मैं वापेस दुबारा ये माई धर्मेंद भाई को देती हूँ बहुत बहुत धन्यबाद आधर्णिया स्मुर्ति जी, हमों को सिये उडे मनर करश्ट कथा कुभी मने पकैले, जे उडिशारे नरेंदर मोधिंक सर्कार द्वारा भारत वर्षरे गरिवा घोनी मान को पाएं, भाये मान को पाएं जो आयुसमान भारत जोजना आरमकराई ज सबुग अस्तरे अनुन है की सेठीकार राज्या सरकार विशेश करी की मुख्यमंत्री नभिन पटने को अन्रोद को रुचंती, जे राजनिती ता जागारे थाई पारे, किन्तु जो बड़ी सारव होनी बड़ो हस्पीटाल ले चिकिष्या करेवा पाएं चाऊंची, जो पाइटी एम्स आशिवा पाएं चाऊंची, कोन सी घरोई हस्पीटाल को आशिवा पाएं चाऊंची, कम से कम ताक्कू भारत सरकान के स्कीम नु बंचित कराना जाओ, इटा ही से बारामबार रन्रोद को रुचंती देखा जाओ, कोन के बे सद्बुदी हवा, नाली लोको आश्ता बाहर करने मुँ ये चर्चा को आक्कू नहीं की, मुँ एवे मत्ते क्वा गला, धर्मगर्णु जने भोणी, चंद्रिका कुमार, से आमसांगरे धर्मगर्ण नहीं जिवा, जो बंधुमानिये टेक्नोलोजी को जोड़ू चंती, से मने धर्मगर्ण आमको नहीं अच्प्वानी आच्छी ता स्मुती जी आलोचना करीवापाये चाहिमें, धर्मगर्णु चंत्रिका कुमार कराहंदी जिलारो बहोंञी चंदिरीका खुमार ड वहां ड क्यामन से चंदरीका दिधी कीमतिया क्यात्षा तुम्हें जो भाई तुमें बहबर जो चंदरीका दिधी ।ो पानाज मैं दो यपरी नि द्व क्या जाओ ओर तुम्हें क्यामरी बारा तुम्हें बारा गाई दीचनल क्यामरी बारा अध्य माइक दिया चंट्रे कर देती बड़्या दर लिगो धुरय कि अच्छु हाहा हा है है यह है यह ए अ झाल झाल